ओम सिरी गनेश सायन अमदोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 मई शनिवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन कुम रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो कोंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम राशी वालों के लिए शनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आप के लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और भेतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ संबंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और संबान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गति विदियों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविस्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुनहें उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपून कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपने पृतिवाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वेकारे प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भैतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्शन वे सयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविद्यो में समय नश्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्थी के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटगा सकते हैं और किसी प्रकार का आर्थिक लुकसान और मान हानी की भी आज संभाव ना हैं वे ध्यार्ति अपन दगमा आ सकती है इसलिए बजट बना कर चलना जरूरी है कभी कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाव परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तो साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर् कारियों को लेकर कागजातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपनी बजट को ध्यान में रखकर आप घर्च करें क कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है विवेक और समझदारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतित होगा प्रेम संबंदों में भी नजदी की आएंगी आपकी व्यस्तता के कारण जीवन साती का परिवार के लिए पूर्ण सयोग रहेगा जिसकी वज़े से आपके आपसी संबंदों में काफी मधुरत आएगी पती-पतनी के संबंद खुशनुमा रहेंग सौपिंग और मौज मस्ती में आज समय व्यतित होगा प्रेम संबंदों को भी परिवारिक स्विकर्ती प्राप्त होगी व्यवशाय और परिवार दोनों जगहें तानमेल बना रहेगा जिससे बहतरिन वातावरन रहेगा घर की छोटी मोटी नकारातमक बातों को नजर नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वैवशाय केरियर क्यासा रहने वाला है दोस्तों पार्टनर्शिप संबंदित कारों में लाबदाएक आज प्रिस्तितियां बन रही हैं कार्रे को विस्तरित करने संबं संबंदित योजने भी आज बनेंगी नोकरी पेश व्यक्तियों के कामकाज आज ज्यादा रहेंगे प्रतिष्ट लोगों से अपने संपर्कों को आप और अधिक मजबूत करें उनके द्वारा आपके वैवशाय में नए ओर्डर और अनुबंद प्राप्त हो सकते हैं सरका अधिकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कार्य भार रहेगा आप अपनी योग्यता वै काबलियत द्वारा अपने प्रतिष्ठान में कुछ बदलाव लाने की कोशिस करेंगे और उसमें आप सफल भी रहेंगे कुछ नए जन संपर्ग भी आज इस्थापित हों आप अधिक ध्यान में रखें जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं दोस्तों नौकरी में आप अपने काम के प्रति किसी भी प्रकार की लापरबाई ना वरतें व्यवसाइक गति विदियों में सुधार आएगा करमचारियों के प्रति आपकी उदारता वे उत्तम व्यव उनकी कारे छमता को और भी अधिक बढ़ाएगा दोस्तों साथी साथ कारे छित्र में आप सभी गति विदियों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे अपनी कारे प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है नौकरी पेश व्यक्तियों की उनके उचित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वारा है दोस्तों आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु जादा काम के दवाब की बज दोस्तो आज आप इस नान आदिशे निर्वत्र होने के बाद थोड़े से काले तिल थोड़ा सा आटा और थोड़ा सक कर लें इसके बाद आप इन तीनों चीजों को मिला कर इसका एक मिस्रण तयार कर लें इसके बाद आप इस मिस्रण को भगवान शनिदेव का इसमरण करते हुए चीटियों को खिलाएं और साती सात अपनी मनों काम नहीं मांगे या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स वोक्स में जैस शनिदेव अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद